हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Khushhal_zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rahul gandhi के बारे में और इस वीडियो में हम खास जानेंगे कि rahul gandhi को क्यों मंदिर जाने से रोका जा रहा है और वो क्यों धरने में बैठे हुए हैं। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो rahul gandhi bharat jodo nyay yatra कर रहे हैं और इन दिनों उनकी यात्रा असम में है। और rahul gandhi ने असम के बोरदोवा थान मंदिर में राम मंदिर प्रतिष्ठा के समय प्रार्थना करने की बात कही और वह मंदिर जा रहे थे, लेकिन अन्य congress नेताओं के साथ हैबुरा गांव में आगे बढ़ने से रोक दिया गया और वह धरने पर बैठ गए हैं। और congress नेता जयराम रमेश ने स्थानीय अधिकारियों के कदम की निंदा करते हुए कहा कि हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं, लेकिन यहाँ स्थानीय सांसद गौरव गोगोई को भी रोका जा रहा है, यह अन्याय है। और महिला congress के नेताओं ने अनुमति न दिए जाने पर अपना असंतोष व्यक्त करने के लिए धरने पर बैठकर विरोध प्रदर्शन किया और rahul gandhi के साथ बैठे लोग जय श्री राम के नारे लगाने लगे। और धरना स्थल पर राम भजन हुए और कांग्रेसियों ने रघुपति राघव राजा राम भी गाया। और rahul gandhi खुद विरोध प्रदर्शन में शामिल हुए हैं और अधिकारियों से सवाल किया है। और rahul gandhi ने कहा है कि उन्हें मंदिर जाने से क्यों रोका जा रहा है। और उन्होंने पीएम मोदी की आलोचना करते हुए कहा कि क्या पीएम मोदी अब ये तय करेंगे कि कौन और कब मंदिर जा सकता है और हम कोई समस्या पैदा नहीं करना चाहते हैं, बस मंदिर में प्रार्थना करना चाहते हैं। और श्री श्री शंकर देव सत्र मंदिर में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था और बढ़ गई और बड़ी संख्या में पुलिस तैनात की गई। और केवल स्थानीय सांसद और विधायक को हेबरा गांव से आगे बढ़ने की अनुमति दी गई थी, जो मंदिर से लगभग 20 किलोमीटर दूर है। और इसके अतिरिक्त मीडिया दल को भी आगे की यात्रा करने से प्रतिबंधित कर दिया गया था। और congress सेवा दल के प्रमुख लालाजी देसाई ने स्थिति को शर्मनाक मानते हुए अपनी अस्वीकृति व्यक्त की है। और उन्होंने rammandir में प्रार्थना करने की अनुमति न देने के लिए प्रधानमंत्री और असम के मुख्यमंत्री दोनों की आलोचना की है। और देसाई ने आगे दावा किया है कि सरकार यह तय कर रही थी कि लोग कब और कहाँ प्रार्थना कर सकते हैं और यह कहते हुए कि इस मामले में कोई लोकतांत्रिक नहीं है। तो आज से इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा और ऐसी लेटेस्ट वीडियोस के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के नमस्कार और अपना ध्यान रखें।